नवजात शिशु को 24 घंटे में 14 से 17 घंटे सोने ज़रूरी है। कुछ बच्चे ज़्यादा भी सोते हैं, कुछ इतने ही सोते हैं। और जैसे नवजात शिशु, ज़्यादातर बच्चे जो होते हैं वो ज़्यादा सोते हैं, जैसे 18-20 घंटे लगभग वो सोते हैं। क्या होता है कि जो ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे करते हैं वो थोड़ा कम सोते हैं और जो बॉटल फ़ीड लेते हैं, जो फॉर्मूला मिल्क लेते हैं, वो बच्चे थोड़ा सा ज़्यादा सोते हैं। क्योंकि क्या होता है कि जो फार्मूला मिल्क होता है उसको डाइजेस्ट करने में ज़्यादा टाइम लगता है और वो एक साथ काफ़ी ज़्यादा दूध पी लेते हैं। तो इससे उनका पेट भरा रहता है आराम से और वो सोते रहते हैं। और जो ब्रेस्ट फीडिंग वाले बच्चे होते हैं वो जल्दी दूध मतलब डाइजेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग जो बच्चे करते हैं, उन जो दूध होता है, जो ब्रेस्ट मिल्क होता है, वो काफ़ी ज़्यादा लाइट होता है। तो जैसे ही बच्चे ने एक दो बार सुसु पोटी किया और उसका पेट तुरंत खाली हो जाता है। तो ये बच्चे थोड़ा सा कम सोते हैं, इस वजह से ही कम सोते हैं, क्योंकि उनका पेट खाली हो जाता है और इस वजह से उनको कम नींद आती है, फिर उनको फिर से भूख लगने लगती है।
तभी कहा
जाता है कि जो ब्रेस्ट फीडिंग करने वाले बच्चे होते हैं वो थोड़ा कम सोते हैं और जो फॉर्मूला मिल्क लेते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा सोते हैं। जैसे अगर आपका बच्चा रात भर सोता रहता है, बिल्कुल भी जागता नहीं है, तो आपको उसे उठाकर दूध पिलाना चाहिए, भले ही वो दो मिनट पिए लेकिन पिलाना ज़रूर चाहिए, क्योंकि उसकी फिर हेल्थ पे इफ़ेक्ट पड़ेगा, उसकी हेल्थ डाउन हो जाएगी, उसका वज़न घटने लगेगा। तो इसलिए आपको रात में उठा के बच्चे को ज़रूर दूध पिलाना चाहिए।
और
नवजात शिशु में क्या है कि वो ज़्यादातर बच्चे सोते रहते हैं, तो दिन में तो वो डिमांड करते हैं दूध की, रोक के कर लेते हैं, किसी ना किसी तरीके से कर लेते हैं। हमारी भी इतनी आँख नहीं लगती है तो हम भी उनको टाइम से दूध पिलाते रहते हैं। लेकिन रात में क्या होता है, हम भी थोड़ा आलस कर जाते हैं और दूसरा जो बच्चे हैं वो थोड़ा सा रोते हैं, हुन हुन किया और वो फिर चुप हो गए, तो बस वो इतना ही रोते हैं। लेकिन आपको ही अलार्म लगाना है दो से ढाई घंटे का, और आपको दो ढाई घंटे के मतलब गैप करके ही आपको टाइम पे बच्चे को दूध पिलाना चाहिए।
अगर
अगर बच्चे की जैसे नींद पूरी नहीं होती है तो बच्चे चिड़चिड़े हो जाते हैं, बच्चे थके हुए रहते हैं, और जब बच्चे ज़्यादा सोते हैं तो उनमें ये कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, उनका जो मानसिक विकास है वो अच्छा होता है जो ज़्यादा सोते हैं, क्योंकि सोने से ही बच्चे की जो डेवलपमेंट है वो होती है, ग्रोथ होती है। क्योंकि जो नवजात शिशु होते हैं, जो छह महीने तक के बच्चे होते हैं, जो एक साल तक के भी मान लीजिए, उनकी ग्रोथ सोने पे ही डिपेंड करती है। तो जब जितना ज़्यादा वो सोते हैं उतना ही अच्छी उनकी ग्रोथ होती है, उनसी उनका मानसिक विकास है, जो उनके शरीर की है, जो स्वस्थ रहना है, जो एक्टिव रहना है, वो सारा उनके सोने पे डिपेंड करता है। अगर बच्चा जैसे ज़्यादा सोता है तो वो स्वस्थ रहता है, उसमें थकान नहीं होती है, वो एक्टिव भी रहता है, जितनी देर भी जागता है वो एक्टिव रहता है, खुश रहता है, चिड़चिड़ाता नहीं है या रोता नहीं रहता है। क्योंकि बच्चे जब कम सोते हैं तब भी बच्चे चिड़चिड़े हो जाते हैं या फिर रोना स्टार्ट कर देते हैं, और वो झपके थोड़ा सा ऐसे झपकी लिया फिर उठ गए, फिर दस मिनट बाद फिर से ऐसे झपके लिया फिर से उठ गए, तो उनकी नींद पूरी नहीं हो पाती और पूरे दिन वो ऐसा ही करते रहते हैं। इसलिए बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा सुलाइए, जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सुलाइए ताकि उनकी ग्रोथ अच्छी हो। क्योंकि अगर बच्चे का जितना टाइम है सोने का उतना उसने नहीं सोया तो दिमागी विकास जो है, उसमें परेशानी आ सकती है। और जैसे बच्चा नहीं सोया तो दिन भर सोता रहेगा, तो फिर क्या है कि बच्चे का जो रूटीन आपने रात में सोने का बनाया था फिर वो चेंज होता होता है। जैसे किसी को किसी को आपने कहते सुना होगा कि मेरा बच्चा रात में पैदा हुआ है इसलिए वो दिन भर जागता है या रात भर, ऐसा ही कुछ होता है। तो मेरे साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। मुझे कहा गया था कि ये दिन में पैदा हुआ है तो दिन भर सोएगा, रात भर जागेगा। तो मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं था। ये रूटीन आप खुद ही बना सकते हैं। जैसे आपका बच्चा जैसे रात भर सोता रहता है तो फिर ऑब्वियसली बच्चा तो उतना ही सोएगा ना, तो वो दिन में ही जागेगा। और जैसे बच्चा दिन भर सोएगा तो वो कब जागेगा, तो वो रात में ही जागेगा। तो ऐसे आप उसका रूटीन सेट कर सकते हैं कि कब आपको उसको जगाना है और कब उसको सुलाना है। अब हम बात करेंगे कि नवजात शिशु को सुलाने के क्या-क्या तरीके, क्या-क्या उपाय हैं। ये टिप्स आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं। पहला जो, जो तरीका है वो है कि पहला जो पॉइंट है वो है कि आपको बच्चे का एक रूटीन सेट करना होगा कि आपको बच्चे को कब सुलाना है। जैसे मैंने अभी बताया कि अगर आप पूरे दिन बच्चे को सुलाते रहेंगे या पूरे दिन आपका बच्चा सोएगा तो वो रात में जागेगा, दो घंटे जागे, तीन घंटे जागे, जितना भी जागे वो रात में फिर जागेगा और फिर आपको फिर नींद आएगी, फिर आपको प्रॉब्लम होगी क्योंकि आपने ब्रेस्ट फीडिंग कराते हो, आप उसका नैपी साफ करते हो, आप खाना भी बनाते हो, कई सारे ऐसे काम उस टाइम पे होते हैं जो हमें करने होते हैं। तो फिर आपको दिक्कत आएगी, फिर आप चिड़चिड़े हो जाओगे, डिप्रेशन में चले जाओगे। तो इसके लिए आपको रूटीन उसका सेट करना होगा कि किस तरह से उसको कब सुलाना है, कब वो जागेगा। ऐसा आप अगर सेट कर लेंगे तो आपके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। और जब भी आप उसको सुला रहे हैं तो उसी टाइम पे सुलाइए जितना आपने सेट किया है।
सेकंड
जो तरीका है वो है कि जब आप बच्चे को सुला रहे हो उससे पहले बच्चे की या तो मालिश कीजिए या फिर बच्चे को नहलाइए या फिर बच्चे के कपड़े चेंज कीजिए, बेड को ठीक कीजिए, ताकि उसको पता चल पाए कि अब मुझे सोना है। या फिर क्या होता है कि जब हम बच्चे को नहला के लाते हैं उसके बाद जब हम बच्चे को दूध पीते हैं तो वो दूध पीते पीते ही सो जाते हैं, उनको बहुत अच्छा लगता है, वो उतने में ही थक जाते हैं। या फिर जब हम मालिश उनकी करते हैं तो उनको बहुत अच्छा लगता है और वो उसी में उनकी थकावट जब दूर हो जाती है तब भी वो सो जाते हैं। तो ऐसे भी आप अपने नवजात शिशु को सुला सकते हैं। अगला जो पॉइंट है वो है कि जब आप बच्चे को सुलाएं तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। जिस जगह पे आप सुला रहे हैं उस जगह पे ज्यादा शोर ना हो, तेज लाइट ना हो, या फिर रूम को एकदम से बंद पैक नहीं कर देना है, थोड़ा बहुत हवा आने देना है, विंडो खुली रखना है, हल्का सा जैसे नाइट बल्ब है या फिर सनलाइट हल्की सी आ रही है कर्टन के थ्रू तो आप उसको आने देना है। तो इस तरह का आप एक इन्वायरमेंट बनाइए ताकि उसको पता चल पाए कि अब मुझे सुलाया जा रहा है या फिर अब मुझे सोना है, तो ऐसा उसको पता चल पाए। हल्का सा आपको रखना है लाइट, डिम लाइट रखना है, क्योंकि अंधेरे में बच्चे को नहीं सुलाया जाता है ताकि बच्चे रोए ना या फिर कुछ निगेटिविटी आ जाती है, ऐसा लोगों का कहना होता है। तो अंधेरे में बच्चे को नहीं सुलाते हैं, तो हल्का सा लाइट रखिए, इससे बच्चे को काफी ज्यादा आसानी रहेगी सोने के लिए। अगला जो पॉइंट है वो है कि जब आप बच्चे को सुलाएं उसके पहले आप अपना मोबाइल साइलेंट मोड पे कर दीजिए या फिर फ़ोन को पास में रखिए ही मत, क्योंकि क्या होता है कि मे, मेरे साथ ऐसा होता था, इसलिए मैंने ये पॉइंट उसमें इंक्लूड कर दिया। मेरे साथ क्या होता कि जैसे ही मेरा बच्चा सो गया, मैं बेड से उठी और मेरे चलने की आवाज़, मतलब मैं चप्पल भी नहीं पहने हूँ, नॉर्मली मैं चल रही हूँ, वैसे ही वो उठ जाता था। मतलब वो इतनी आवाज़ से उठ जाता था, जरा सी हवा से चली, मेरा कपड़ा जैसे ही थोड़ा सा हटाया या उड़ा, वो उससे ही उसकी आँख खुल जाती थी। ऐसे आपके साथ भी हो सकता है। तो आप मोबाइल वोबाइल पास में मत रखिए या कुछ पहने हैं तो उसकी आवाज़ से भी बच्चा उठ जाता है, तो इस इस पे भी ध्यान दीजिए। कुछ उस टाइम पे पहने ना, या फिर चूड़ी पहनिए तो सिंगल सिंगल पहनिए ताकि उसका कोई शोर ना हो और बच्चा आराम से सो पाए। अगला जो पॉइंट है वो है कि जब आप बेड बेड सेट कर रहे हो बच्चे का सोने के लिए तो कोई एक्स्ट्रा सामान मत रखिए, जैसे कोई टॉयज वगैरह या कोई चोट लगाने वाली चीजें या मोबाइल, कुछ भी ऐसा पास में मत रखिए जिस जो उसकी चोट लगा दे, या फिर कुछ भी एक्स्ट्रा मत रखिए क्योंकि बहुत ज्यादा भर जाता है बेड और फिर बहुत बुरा हाल होता है। तो उससे भी टच करने से भी बच्चा उठ जाता है। जैसे वाइप्स का पैकेट रखा है, उससे भी टच करने से बच्चा उठ गया, तो उसके सिर के पास कुछ भी मत रखिए, सिर्फ पिलो रखिए और चादर एक होना चाहिए। जो चादर आपने उड़ाया है वो सीने तक आप उड़ा सकते हैं या फिर कमर तक उड़ा सकते हैं ताकि उसको अच्छा फील हो। और जैसे आप पूरा मुंह ढक देते हैं तो उसको सांस आने में प्रॉब्लम हो सकती है और उससे दिक्कत भी हो सकती है, क्योंकि नवजात शिशु है वो हाथ पैर हिला के कुछ ऐसा भी कर सकता है जिस, क्योंकि वो हटा तो पाता नहीं है, वो उसी में उलझता जाएगा उलझता जाएगा और उसको प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए पैरों तक या फिर कमर तक ही कोई भी चादर या फिर कोई दुपट्टा उड़ाए। अगला जो पॉइंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको बहुत ध्यान से सुनना है कि बच्चे को कभी भी पेट के बल नहीं लिटाया जाता है। जो तीन महीने तक के होते हैं उन्हें तो बिल्कुल ही नहीं लिटाया जाता है, क्योंकि वो हिल डुल नहीं पाते, अपना करवट नहीं बदल पाते हैं, वो चेंज नहीं हो पाते, अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर पाते। इसलिए कभी भी उनको पेट के बल ना लिटाएं। अगर आप उनको टमी टाइम दे भी रहे हैं तो एक दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए आप अपनी आंखों के सामने दें, उन्हें ऐसे ना दें कि उन्हें लिटा के आप फिर चले गए काम करने और मान लीजिए आप भूल गए तो बच्चे के साथ क्या होगा पता नहीं क्या हो जाए। तो इसी इस बात का आपको ध्यान देना है। हमेशा बच्चे को पीठ के बल ही लिटाना है, कभी भी करवट लेके भी नहीं लिटाना है, क्योंकि क्या होता है कि बच्चे को आपने करवट लेके लिटा दिया, फिर बच्चे ने एक और करवट ले ली मान लीजिए हिल डुल के, और फिर उसका नाक जैसे दब गया तो दम घुटने का रिस्क रहता है। इसलिए आप उसको कभी भी कोई भी करवट ना दिलाएं। अगर आपका बच्चा तीन महीने तक का है तब खुद से ना दिलाएं। बच्चा जब अपने आप करवट जैसे लेने लग जाता है तब बात अलग है, खुद से मत दिलाएं। का भी आपको ध्यान रखना है। बच्चा जब खुद से करवट लेने लग जाएगा तब आपको पता चल जाएगा बच्चा खुद से करवट ले लिया या खुद से इधर करवट ले लिया। पहले एक साइड सीखता है फिर दूसरे साइड सीखता है, धीरे धीरे ही सीखता है चीजें।
तो ये बात आपको ध्यान रखनी, कभी भी उसको पेट के बल नहीं लिटाना है या कभी भी करवट दिला के नहीं लिटाना है, उसको केवल पीठ के बल ही लिटाना है, वो सबसे ज्यादा सेफ रहता है। अगला जो पॉइंट है वो है कि बच्चे को कभी भी कॉट या झूले वगैरह में आपको नहीं सुलाना है, अलग से नहीं सुलाना है। बच्चे को आप अपने साथ ही लिटाइए, अपने साथ ही सुलाइए, ताकि उसको जो भी परेशानी होती है वो आप देख सकते हैं, आप बार-बार उसको चेक कर सकते हैं कि कोई इसको दिक्कत तो नहीं है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। मैंने काफी लोगों को ऐसा देखा है कि झूले में सुला देते हैं, हॉस्पिटल में भी जब, जब Newborn baby होता है तो उसको झूले में अलग से लिटा देते हैं। ये मुझे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। बच्चे को इतना दूर लिटा दिया, बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो या मच्छर ने काट लिया या कोई भी दिक्कत हो, वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। इसलिए बच्चे को आप अपने साथ लिटाइए ताकि उसको आप बार-बार चेक कर सके, कहीं उसको कोई दिक्कत तो नहीं है, वो ठीक से सोया है कि नहीं, कहीं उसने चादर तो अपने मुंह पे नहीं डाल लिया हिला डुला के हाथों को। मेरा बच्चा अक्सर करता था, क्या करता था, मैं मंकी कैप उसको पहनाती थी तो वो हिला हिला के हिला हिला के वो मंकी कैप जो होता है उसको आगे का पीछे और पीछे का आगे कर लेता था। ये उसके साथ बहुत ज्यादा होता था, इससे बच्चे का दम घुटने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। इसलिए इस बात का आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को आप अपने साथ सुलाएं या कहीं और सुलाएं, बच्चे का कभी भी मुंह नहीं ढकना चाहिए, नाक नहीं ढकनी चाहिए, उसको प्रॉपर सांस आती रहे, इस बात का आपको ध्यान रखना। एक बात आपको और ध्यान रखनी है कि अगर आपका बच्चा मान लीजिए नहीं सोता है या फिर आप काफी कोशिश करते हैं तब भी नहीं सोता है, या मैं मेरे साथ भी ऐसा बहुत बार हुआ है, मेरा बच्चा सोता ही नहीं था, कुछ भी कर लो, बहुत कोशिश के बाद भी नहीं सोता था। तो इसके लिए आपको कोई दवाई का यूज नहीं करना है। क्या जैसे किसी के कहने पे किसी ने कहा कि अगर ये दवाई देते हैं तो बच्चा बहुत अच्छे से सोता है, तो पुराने टाइम में मैंने ऐसा सुना है मम्मी के मुंह से, सास के मुंह से, कि वो कुछ ऐसा नशीला जो कुछ चीज होती है उसको चटा देते थे ताकि बच्चा आराम से पूरा दिन सोता रहे और वो काम करते रहे। तो पुराने टाइम में लोग ऐसा करते थे, मैंने अपनी मम्मी के मुंह से सुना है। तो ऐसा आपको कुछ भी नहीं करना है। और दूसरी बात, कोई भी दवाई का यूज नहीं करना है कि किसी के कहने पे आपने वो दवाई बच्चे को दे दी ताकि बच्चा सोता रहे। अरे सुलाना क्यों, उसको जागने का भी टाइम होता है, हमेशा उसको सोने सोते हुए ही देखना है क्यों? उसको जागो, जब बच्चा जागेगा उसके साथ खेलो, उससे बातें करो, कितना अच्छा मोमेंट होता है। क्यों उसको ज्यादा देर तक सुलाना है, जितना उसका टाइम है उसको उतना ही सुलाइए। किसी दवाई का, किसी दवाई की हेल्प लेके उसको बिल्कुल भी मत सुलाइए। अगर जैसे डॉक्टर कोई दवाई देते भी है, जैसे विटामिन डी की या फिर आयरन की, तो वो दे सकते हैं, लेकिन कोई सुलाने के लिए स्पेशल दवाई किसी से भी नहीं लेनी है। अगर डॉक्टर कहते हैं तो वो बात अलग। आपका बच्चा काफी कोशिश के बाद भी नहीं सो रहा है, या फिर जो मैंने रीजन बता दिए, जो समाधान बता दिए, जो तरीके बता दिए, उनसे भी अगर आपका बच्चा नहीं सो रहा है तो आप अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर चेक करा लें, क्योंकि जब मैंने दिखाया था डॉक्टर से तो डॉक्टर का कहना था कि हो, इसके पेट में गैस बन रही होगी, इस वजह से बच्चा नहीं सो रहा है, या फिर इसको दर्द होता है, चिड़चिड़ा हो जाता है। तो बच्चे को गैस बनती है, उस टाइम पे भी बच्चे नहीं सोते हैं और बच्चे को काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है पेट में, जिससे बच्चे को नींद नहीं आती है, वो नहीं सोते हैं। तो इसके लिए भी, या फिर बच्चे जब ज़्यादा रोते हैं या ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं तो ये गैस की वजह से हो जाता है। तो इसके लिए गैस के लिए मैंने एक दो वीडियो ऑलरेडी चैनल पे डाले हुए हैं, वो आप देख लीजिएगा कि बच्चों को जब गैस होती है तो हम कैसे ठीक कर सकते हैं, क्योंकि जब गैस होगी तो बच्चा नहीं सोता है और चिड़चिड़ा रहता है, और जब गैस नहीं होती है तब बच्चा आराम से सो जाता है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो गैस के लिए या पेट दर्द के लिए जो भी तरीके हैं वो ऑलरेडी मैंने चैनल पे बताए हुए हैं, तो आप उन वीडियोस को भी जरूर वॉच। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए पेरेंटिंग वीडियोस के लिए।